हे काई स्वागत है आपका मैनेश चनल के एक और नए इंटरस्टिंग वीडियो पुर्छिन दूस्तो हमारी एक और ने स्मार्ट वॉच्छ लाउन्च होने वाल याजो कि होने वाली है फाइर बोलड की तरफ से जिसका नाम होने वाला है फाइर बोल humble थंडर जी हाँ दोस्तों आप इसके नाम से यार समझ गयोगे वाच भी कितने यादा थंडर होने वाली है तो पूरी बात करेंगे वीडियो के अंतर इसके सारी स्पेक्स और फीचर्स हमारे सामने निकल के आ चुके हैं वाच काफ यादा इंटरस्टिंग है और वीडियो भी काफ यादा इंटरस्टिंग होने वाली है तो मेक शूर आप वीडियो कर देना लाइक चैनल पर नहीं हो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और बैन नोटिफिक्शन को दबाकर कर लेना था कि आप कोई भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिस ना कर सकते हैं दोस्तों पिना आपको 360 by 360 का pixel resolution भी देखने के लिए मिल जाता है तो दोस्तों ओवरों बात करें यहाँ पर आपको काफी शांदर वाली display देखने के लिए मिल जाएगी इस watch के अंदर दोस्तों बात कर लेते ही कुछ इसके highlighted feature जो की होने वाला है calling जिसके अंदर आपको mic और inbuilt-built speaker भी देख आपको SPO2, heart rate, sleep monitor, breath sensor और यहाँ पर आपको body temperature और बाकी अधर features भी यहाँ पर आपको देखने के मिल जाएंगे और दोस्तों बात करें तो 30 sports mode यहाँ पर आपको available होते हैं इस smart watch के अंदर दोस्तों बात कर लेते हैं कुछ watch faces और water resistance के बारे में तो यहाँ पर आपको 200 से भी ज़्यादा watch faces देखने मिलते हैं तो यहाँ पर आप watch faces से भी बिर्कुल बोर नहीं होने वाले हो इस smart watch के अंदर दोस्तों water resistance यहाँ पर आपको IP68 की water resistance देखने के लिए मिलती है दोस्तों बाकी अदर features की बात करें तो यहाँ पर आपको voice assistant का support भी देखने के लिए मिल जाता है इस smart watch के अंदर multiple games देखने के बिल जाएंगे और दोस्तों smart notification के साथ यह आती है और दोस्तों बात कर लिए battery backup की तो यहाँ पर company claim करते है आपको 7 days का battery backup देखने के बिल जाएगा इस smart watch के अंदर दोस्तों बाकि अधर features की बात करें यह तो हो गए ते मेंग में features अधर features की बात करें तो आपको यहाँ पर सभी आपका water reminder, weather, update, camera, control और आपका alarm बगएर आपको सभी का option यहाँ पर आपको देखने बिलता है तो कोई भी feature इस watch के अंदर missing नहीं होने वाला है तो definitely इस watch को मैं आपको recommendate करूँगा अगर आपको budget 4000 होने वाला है क्योंकि मुझे लगता है यह जब भी launch होगी क्योंकि अभी इसकी जो launching date है और launch price है वो अभी disclose नहीं हुआ है बर मुझे लगता है definitely 4000 के आसपास यह watch launch होने वाली है तो हाँ आप इस watch को buy करने लिए रुक सकते हैं अगर आज किस वीडियो में आ रहेत नहीं था I hope आपको एच्छोटी सी वीडियो अच्छी लगी हो तो याद पता है आपको क्या करना है वीडियो करना है लाइक चैनलो को लेना सब्सक्राइब दोस्तों बैन नोडिविशन को नहीं देवाय तो क्या करना है तो आकर call पर कर लो ताकि आप नोडिविशन मिसना का सब्सक्राइब दोस्तों बस मिलते हैं अगली वीडियो जब तक के लिए बाए बाए